फ्रांस को इन दिनों एक अलग नजर से देखा जा रहा है फ्रांस में जो हुंसा हुई उसके बाद चार लोगों की मौत हुई उसके बाद कटर वाद इसलामवाद का जो मुद्दा है वो फ्रांस में काफी जादा हावी होने लगा है अब सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वाइरल है जिसमें एक शर्णार्थी कैम्प की कुछ लोग वहाँ पर नजर आ रहे हैं और वहाँ पर ऐसा दावा किया जा रहा है कि फ्रांस में मुस्लिम को अब लोग शर्णार्थी कैम्प में घुसकर खदेरने लगे फ्रांस में कटरपंती हिंसा में चार लोगों के मारे जाने के बाद से देश में आकरोश है इन घटनाओं को लेकर फ्रांस में इस्लामिक अलगाववाद और कटरवाद का मुद्दा गर्मा चुका है इसी के मद्दे नजर सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वाइरल है इस त पस्वीर के साथ सोशल मीडिया यूजर्स कैप्शन में लिख रहे हैं कि फ्रांस में शांती दूतों के खिलाफ अविसायों का गुस्सा फूट पड़ा है सोशल मीडिया तरसल एक ऐसा माध्यम है जिस पर दावे तो बहुत सारे किये जाते हैं लेकिन उन दावों में सच्चाई कितनी होती है ये बहुत बड़ा सावाल होता है क्योंकि फैक्ट्स किया है इस पर कोई ध्यान नहीं देता लेहाज़ा जो दावे सोशल मीडिया पर क तुर्की की बॉर्डर के पास ली गई थी इस तस्वीर को खोचते समय हमें यह तस्वीर के साथ दिये गए कैप्शन के मुताबिक यह तस्वीर 10 जून 2015 को तुर्की के सनली उर्फा प्रांत में खीची गई थी उस वक्त सीरिया के लोग रासल एन शेत्र में रह रहे अकाल के शेहर में घुस रही थी तो कुल भी लगकर सोशल मीडिया पर जो दावा किया जा रहा था वो सरासर गलत है फ्रांस में मुसल्मानों के इस तरह से अभी तक नहीं ख़देड़ा गया है जो दावे हैं वो पूरी तरह से भ्रामक हैं इससे पहले आपको बता दे कि मुसलिम महिला पर फ्रांस में अटैक की खबरे भी खूब वायर हुई थी उसकी भी सच्चाई हम आपको दिखाई थी वो भी दावा जूठा साबित हुआ था